Welcome back to VIKAS LIFESTYLE। आज हम खड़े हैं इंडियन क्रॉसओवर एसयूवी के सामने, जिसका नाम है टाटा नेक्सॉन। 2017 में लॉन्च हुई थी और अभी आप इसका 2023 का फर्स्ट जनरेशन फेसलिफ्ट वेरिएंट देख रहे हैं। पेट्रोल और डीजल में आती है। रेंज शुरू होती है ex showroom eight lakh ten thousand rupees से। टॉप मॉडल की कीमत है फिफ्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। और अभी आप इसका Creative plus S diesel manual transmission model देख रहे हैं, जिसकी एक्स शोरूम कॉस्ट है thirteen lakh fifty nine thousand nine hundred ninety rupees. Insurance, R T O other charges मिला के ऑन रोड प्राइस है fifteen lakh eighty two thousand two hundred fifty nine rupees. Nexon की इलेक्ट्रिक वर्जन की कीमत शुरू होती है fourteen lakh seventy four thousand rupees से। तीन साल वन लाख किलोमीटर्स की वारंटी टाटा देती है नेक्सॉन पे। X C, X M, X Z नाम को रिप्लेस करके smart, pure, fearless, creative variant आएंगे। क्रिएटिव प्लस एस वेरिएंट में क्रिएटिव प्लस से दो फीचर्स एक्स्ट्रा होंगे, voice assisted electric sunroof, height adjustable driver and co driver seat belts. Safety के लिए ग्लोबल एनकैप ने फाइव में से फाइव स्टार दिए हैं टाटा नेक्सॉन को। तीन ड्राइव मोड्स मिलेंगे, इको, सिटी और sports. Head of global design famous car designer Martin Ullrich ने डिज़ाइन की है टाटा नेक्सॉन। इसकी पुणे में असेंबली होती है। डिजिटल इंस्पायर्ड डिज़ाइन, सेफ्टी और बेस्ट परफॉर्मेंस का मिक्स है न्यू नेक्सॉन। फ्रंट सेंसर्स हैं। फ्रंट फॉग लैम्प का ऑप्शन आपको फियरलेस वेरिएंट से मिलेगा। और ऐसे दिखती है फ्रंट की grille. Automatic bi function full LED headlamps है। फॉलो मी होम फंक्शन के साथ एयर कर्टन है। यहाँ मिलेगा आपको फ्रंट कैमरा। फ्रंट में मिलेगा आपको sequential LED turn indicator DRL के साथ। यहाँ मिलेगा क्रोम फिनिश में टाटा मोटर्स का लोगो, बोनेट पे डिज़ाइन, रेन सेंसिंग वाइपर्स हैं। काफ़ी लार्ज विंडो स्क्रीन मिलेगी। सनरूफ है, रूफ रेल्स है, ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में शार्क फिन एंटीना, रूफ में design, electrically adjustable outside mirrors है, एलईडी टर्न इंडिकेटर और कैमरा के साथ। साइड क्लैडिंग है। फोर मीटर लेंथ है, वन पॉइंट सिक्स मीटर हाइट है, टू हंड्रेड एट एम एम ग्राउंड क्लियरेंस है, लगभग थर्टीन हंड्रेड के जी कर्व वेट है नेक्सॉन का। O R V M A pillar, B pillar और सी पिलर्स पे आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश देखने को मिलेगा। और यह है सिक्सटीन इंच के डायमंड का अलॉय व्हील, स्टील व्हील का भी ऑप्शन है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे। फ्रंट और रियर में two fifteen sixty R sixteen tyre profile है। फ्रंट में कॉइल स्प्रिंग के साथ में independent lower wishbone MacPherson strut और रियर में semi independent open profile twist beam with stabiliser bar, coil spring, shock absorber मिलेंगे। यहाँ मिलेंगे ट्वेंटी फाइव ईयर्स में फिफ्टी लाख कार सेलिब्रेशन की बैचिंग। काफ़ी अट्रैक्टिव रियर डिज़ाइन है। यहाँ मिलेगा रिफ्लेक्टर, रियर पार्किंग सेंसर, आगे और पीछे बम्पर्स पे सिल्वर स्किड प्लेट्स मिलेंगी। यहाँ मिलेगा आपको नंबर प्लेट्स के लिए लाइट का option, exhaust tail pipe. New Nexon में दो सौ आठ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको नेक्सॉन की badging, rear camera, chrome finish में टाटा मोटर्स का logo, LED X factor tail lamps हैं, सिक्वेंशियल एलईडी टर्न इंडिकेटर के साथ।
डोर्स पे कनेक्टिंग लाइट स्ट्रिप्स है। यहाँ मिलेगा आपको हिडन वाइपर वॉशर के साथ। हिडन वाइपर का फीचर सबसे पहले हुंडई टूसॉन में इंट्रोड्यूस किया गया था। यहाँ मिलेगा स्पॉइलर, ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में शार्क फिन एंटीना। अभी आप इसका वाइट कलर देख रहे हैं, fearless purple, creative ocean grey, red, Daytona grey, pristine white का भी ऑप्शन है। डुअल टोन में ब्लैक और वाइट रूफ कलर का ऑप्शन मिलेगा। नई नेक्सॉन में 360 HD surround view camera का ऑप्शन है, जो मिलेगा आपको क्रिएटिव प्लस वेरिएंट से। आयरन क्लैड स्केलेटन सिस्टम है फोर्टिफाइड कैबिन को बनाने के लिए। क्रिएटिव वेरिएंट में आपको चार कलर के ही ऑप्शन मिलेंगे, वाइट, ग्रे, रेड और ओशियन ब्लू। डुअल टोन में ग्रे और रेड के साथ में वाइट रूफ कलर का ऑप्शन मिलेगा। सेफ्टी फीचर्स में आपको six air bag, puncture repair kit, tyre pressure monitoring system, child seat anchor, seat belt warning, braking and traction में anti lock braking system, electronic brake force distribution, brake assist, electronic stability program, hill hold control, traction control system, lock and security में engine immobiliser, keyless centre door locking, speed sensing door lock, child safety lock, front और रियर में parking sensor, 360 degree camera, front में डिस्क ब्रेक जैसे सेफ्टी फीचर्स मिलेंगे। काफ़ी अट्रैक्टिव फ्रंट प्रोफाइल है। की फॉर्म में मिलेगा आपको लॉक अनलॉक और बूट ओपन करने का ऑप्शन। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। यहाँ आपको मिलेगी 382 लीटर की बूट स्पेस, पार्शल ट्रे का ऑप्शन मिलेगा। दोनों ही तरफ 3 केजी कैपेसिटी के हुक्स हैं, साइड में थोड़ा स्पेस मिलेगा। यहाँ भी 3 केजी कैपेसिटी का हुक दिया गया है। बूट मैट के नीचे मिलेगा आपको steel spare wheels tool kit के साथ में। आइए बूट क्लोज करते हैं। इसके थ्रू आप बूट को क्लोज कर सकते हैं। यहाँ मिलेगा आपको इमरजेंसी एग्जिट का ऑप्शन। आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल के देखते हैं। सिक्स स्पीकर का म्यूजिक सिस्टम मिलेगा आपको क्रिएटिव प्लस एस वेरिएंट में। यहाँ मिलेगा बॉटल होल्डर, पावर विंडो के control, utility space, chrome inside door handles हैं, डुअल टोन डोर पैडिंग है। यहाँ मिलेगा आपको black seat upholstery, ISOFIX child seats हैं। आर्मरेस्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। और यहाँ मिलेगा आपको दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट, पार्शल ट्रे। आइए रियर सीट से बैठ के देखते हैं। ड्राइवर को ड्राइवर सीट्स के पीछे पॉकेट का ऑप्शन आपको यहाँ नहीं मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको rear AC vents. Creative plus S variant में आपको इलेक्ट्रिक सनरूफ का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको हैंडल बार। और ऐसे दिखता है क्रिएटिव प्लस एस वेरिएंट का dashboard. Two spoke steering wheel है, काफ़ी स्टाइलिश डैशबोर्ड है। आइए ड्राइवर साइड डोर खोल के देखते हैं। यहाँ मिलेगा आपको लाइट के option, speaker, bottle holder, power window के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक करने के button, utility space, chrome inside door handles, यहाँ में भी स्पीकर और आरवीएम के कंट्रोल्स। यहाँ मिलेगा आपको tyre pressure information, eight way manually adjustable driver seats है, हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट्स मिलेगी आपको यहाँ पे। सीट्स पे डिज़ाइन, यहाँ मिलेगा आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट, सनरूफ।
टिल्टो टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग है। यहाँ मिलेगा two spoke multi function steering wheel. यहाँ मिलेंगे आपको पेडल्स, बोनेट खोलने का लीवर, ड्राइवर के लिए थोड़ी स्पेस। आइए ड्राइवर सीट से बैठ के देखते हैं। यहाँ मिलेगा यूटिलिटी स्पेस, दो glass holder, manual hand brake. यहाँ मिलेगा ड्राइव मोड सेलेक्टर, तीन ड्राइव मोड्स मिलेंगे, इको, सिटी और स्पोर्ट्स। यहाँ मिलेगा आपको सिक्स स्पीड Manual transmission. यहाँ मिलेगा आपको 12 वोल्ट का पोर्ट, यूएसबी पोर्ट, चार्जिंग के पोर्ट। यहाँ मिलेगा इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, दो एसी वेंट्स। और ये है 10.25 इंच का floating touch screen infotainment system. Support करेगा wireless Android Auto, Apple CarPlay, 200 plus voice command, six languages, phone, media, radio. इससे नीचे मॉडल में 7 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम आएगा। Top variant fearless plus S variant में आपको JBL के 8 स्पीकर का ऑप्शन मिलेंगे। काफ़ी stylish dual tone dashboard design है। यहाँ मिलेगा आपको कूल्ड ग्लव बॉक्स, ये आपको क्रिएटिव वेरिएंट से ही मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको passenger side vanity mirror, electric sunroof, voice assisted electric sunroof है जो कि आपको मिलेगा Cretive plus S variant से। यहाँ मिलेगा आपको LED reading lights, driver side sun visor, auto dimming rear view mirror. और ये है two spoke steering wheel illuminated logo के साथ। कार ऑन करते ही ये लोगो ऑन हो जाएगा। फ़ोन वॉल्यूम, इंफोटेनमेंट और voice control, illuminated Tata Motors का लोगो, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और क्रूज कंट्रोल। यहाँ मिलेंगे लाइट के कंट्रोल्स, वाइपर्स के कंट्रोल। और ये है डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा average fuel consumption, average speed, distance to empty, digital clock, low fuel level warning, door ajar warning, adjustable cluster brightness, dynamic shift indicator, digital tachometer. यहाँ मिलेगा न्यू टच पैनल, 360 का बटन, कार लॉक करने के बटन, बूट ओपन करने का बटन। कार ऑफ करते ही ये बटन्स भी ऑफ हो जाएंगे। Fully automatic temperature control AC है, एडजस्टेबल स्टीयरिंग है, tilt and telescopic steering wheel का ऑप्शन मिलेगा आपको। आइए देखते हैं डीजल इंजन। यहाँ मिलेगा आपको चौदह सौ सत्तानवे CC four cylinder inline four valve DOHC one point two litre turbo charger Revotron diesel engine जो कि पावर जनरेट करेगा 113 bhp की सैंतीस सौ पचास आरपीएम पे, टॉर्क प्रोड्यूस करेगा 260 एनएम का 1500 आरपीएम पे। यहाँ मिलेगा आपको six speed manual gear box sports mode के साथ में। आपको Tata Nexon Creative plus S variant कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय। ऑटोमोबाइल से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो करें।